Hey guys, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे जो IBPS RRB का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस होता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, साथ में कब होगा ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन उसके बारे में। क्योंकि मैं Assam Gramin Vikash Bank से सिलेक्टेड हूँ, इसलिए मेरा जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो ऑफिसर स्केल वन के लिए ट्वेंटी फोर जनवरी को होगा। आप लोग जो ये देख रही है, ये पीडीएफ मैंने Assam Gramin Vikash Bank के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड की थी और प्रिंट आउट भी निकलवा ली थी। इसमें मेंशन है कि जो हमारा ऑफिसर स्केल वन का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो ट्वेंटी फोर जनवरी को होगा और जो ऑफिस असिस्टेंट का होगा वो ट्वेंटी एट जनवरी को होगा। और जो वेन्यू लिखा है वो है Assam Gramin Vikash Bank, centre for banking and technology learning, Rajkot road, near Icon Economy. या ये पीडीएफ के दूसरे साइड ही लिखा हुआ है कि जो हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहाँ पे लिखा हुआ है, जो ऑफिसर स्केल वन का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो उसके टाइमिंग वो एट ए एम भी हो सकता है, टेन ए एम भी हो सकता है, ट्वेल्व नून भी and one thirty P M. क्योंकि मैं मेरा जो नंबर है रोल नंबर वो वन थर्टी पी एम पे है, तो मैं वन थर्टी पी एम को ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाऊंगी। और ऑफिस असिस्टेंट का जो है वो यहाँ पे ऐसे ही मेंशन है टाइमिंग के साथ। जो टाइम आप लोगों के रोल नंबर के अगेंस्ट में लिखा हुआ है उसी टाइम आप लोगों को जाना है। और जो डॉक्यूमेंट चाहिए होगा आप लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे, वो यहाँ पे पर्टिकुलरली उन लोगों ने मेंशन की है। साथ साथ इस यहाँ पे इस जगह पे उन लोगों ने जो बॉन्ड के बॉन्ड है ना उनके बारे उसके बारे में भी अच्छी तरह से लिखी लिख के दिया है। या अब हम आते हैं जो हमारा डॉक्यूमेंट चाहिए उस पर। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें चाहिए print out of original email notice sent by IBPS। क्योंकि Assam Gramin Vikash Bank का जो मेल आया था उसमें कोई पर्टिकुलर मेंशन है नहीं, वहाँ पे सिर्फ लिखा हुआ है कि आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए। इसलिए हम लोग जो हम जो जो कैंडिडेट हम लोग जा रहे हैं ग्रामीण विकास बैंक के ऑफिसर स्केल वन के लिए, बोलो हम हम सारे लोग ये जो फर्स्ट जान को आया था ना, जो मार्क्स हम लोगों ने मार्क्स के साथ साथ जो हमें लिखा हुआ था कि हमें Assam Gramin Vikash Bank allotted है, उसका जो जो फर्स्ट जान को जो भी जो आया था उसका मैंने वैसे प्रिंट आउट निकलवा लिया है, जो प्रूफ होगा कि हम Assam Gramin Vikash Bank में एलोटेड है। उसके साथ साथ जो आ, हमें सेकंड डॉक्यूमेंट चाहिए वो है print out of the fill in Fill in application form with photograph duly sign. इसका मतलब है जो हमने एप्लीकेशन फॉर्म डाला था उसका वो प्रिंट आउट मांग रहा है। ये लिंक जो है ना एप्लीकेशन फॉर्म का वो अभी भी एक्टिवेट है, थर्टी वन जनवरी तक ये लिंक एक्टिवेट रहेगा I B P S R R B का वेबसाइट में। उसमें जाकर आप ये अच्छी तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने भी ये डाउनलोड कर लिया है। देन आप लोगों का जो address proof of age age के लिए आप लोगों को जो सेकेंडरी स्कूल का सर्टिफिकेट है, जो मैट्रिक का सर्टिफिकेट होता है ना, वो चाहिए होगा। देन आप लोगों का मार्कशीट, आप लोगों ने जो, आप लोगों का जो भी क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग आप लोग अपना मार्कशीट प्लस सर्टिफिकेट का सर्टिफिकेट को अरेंज कर लीजिए। देन अगर आप लोग ई डब्ल्यू एस कैटेगरी या फिर S T, S C and O B C category से है तो उनके लिए पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को लेना पड़ेगा। देन आप लोग अगर डिसेबल पर्सन है देन उनके लिए भी एक सर्टिफिकेट इशू होगा, चाहिए होगा। देन आप लोग अगर प्रीवियसली एम्प्लॉयड थे तो उनके, उनके उस ऑर्गेनाइजेशन से आप लोगों को एक डिस्चार्ज सर्टिफिकेट चाहिए होगा। Then photo identity proof and address proof, इसके लिए मैंने Aadhaar card and PAN card लिया है। और, और आप लोगों को ये चाहिए होगा five copies of five copies मतलब four passport size photo and one post card size photo. क्योंकि ये पोस्ट कार्ड साइज फ़ोटो का मुझे उतना पता नहीं है, इसलिए मैंने अभी तक नहीं निकलवा लिया है, बट मैं इवनिंग को निकलवा लूँगी। एंड आप लोगों ने अगर online form fill application form में अगर कोई भी अलग डॉक्यूमेंट या फिर अलग क्वालिफिकेशन लाइक कंप्यूटर डिप्लोमा ऐसा कुछ डाला हुआ है एप्लीकेशन में, तो आप लोग वो वो सर्टिफिकेट भी ज़रूर लेके जाइए और अच्छी तरह से अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करके आइए। और ये जो मैं, ये जो आप, अभी मैंने बताया है ना, वो सारा डॉक्यूमेंट्स आप लोग एक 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 कॉपी जेरॉक्स करके एक सेट बना लीजिए और उसको लेके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे चले जाइए। Thank you.